आप जिस वकत कोई भी सर्वे डिजाइन करते हैं तो दो तिन question important आपके mind में आते हैं अब किसी से भी survey share करते हैं तो सबसे पहले question करेगा does the sample frame span the entire population क्या आपने पूरी population को लिया अगर आप union console को access करते हैं तो आपके data की कोई worth नहीं होगी आप एक district को लेते हैं तो data बहुत ज़्यादा reliable नहीं होगा आप एक province लेते हैं तो उसकी reliability थोड़ी से बेतर होगी अगर आप एक national level का survey launch कर रहे हैं पूरे country का national representative sample आप use कर रहे हैं तो उसकी worth बहुत ज़्यादा होगी तो इसलिए सबसे पहले मुझे है कि कितना जो आपका frame है population क्या पूरे country की access की या एक चोटा सा group को आपने access किया तो वहां से आपका पहला question आएगा and number two whether there is response wise क्या को response wise था अब response wise को जब हम detect करते हैं तो उसके दो major criteria होते हैं उसको access करने के और detect करने के number one unit non response आप unit non response जो होता है कि आप ने जो unit of analysis है if your unit of analysis household तो क्या ऐसा तो नहीं हुआ कि कुछ household आपको नहीं मिले तो उनको आपने कैसे adjust किया number two अगर आपका unit of analysis female थी अगर घर में female को आप access नहीं कर सके फिर आपने उसका क्या solution किया है तो कभी कभी आपके पास जो unit non response होता है कि जो party spent है वो आपको नहीं मिलता and sometime there is item non response कि कुछ लोग आपके पास ना आपने उनसे request की time लिया आप उनके पास बैठके survey करना शुरू हो गया question ने पहला section complete किया दूसरा section एक section आता है वो उसके response ही नहीं आपको देता that's आपको उसको कहते है item non response अब item non response एक portion जो है आप उसको वो उसने exclude का दिया दूसरे गार के उसने वो वालका दिया लेकन एक और आपको जो items हैं उनको response नहीं दिया उसके लिए कुछ लोगों के beliefs होते हैं कुछ लोगों की religious affiliation होती है, कुछ लोगों की Ö response करना च्छाथ नहीं समझते, जिसकी वज़ा से आपका जो survey है उसमें एकन executives आ जाती है अब को overcome कैसे करना है लाइक, मैं गर में जाता हूँ, वहाँ से मुझे HDA का एक नमबर मिल जाता है, या poverty का एक नमबर मिल जाता है, दूसरे गर में जाता हूँ, तो वो missing होता है, अब मैंने उसको किस तरह adjust करना है, उसको मैं zero नहीं लिख सकता, उसका मैं number खुद generate नहीं कर सकता, उसके लिए हमें थोड़ा सा उसको business को overcome करने के लिए statistical techniques कुछ लगा के missing values को adjust करना के लिए को standardized criteria लगाना होता है, और उसके लिए हमें econometrics help कर सकती है, उसके लिए हमें statistical software help कर सकते है, और sometime उसमें हमें expert help कर सकते हैं,